नमस्कार दोस्तों, competition mantra online classes में आपका स्वागत है, आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे, district code सरगुजा में वेकेंसी निकली थी, total 16 पत के लिए वापे वेकेंसी निकली थी, उसके लिए फिर से सुधी पत्र जारी किया गया है, यानि कि फिर से उसका जो farm है उसको reopen किया ग पांच बजे तक आपका जो है, street post के थुरू, जिला एवं 79 सरगुजा के office में पहुंच जाना चाहिए कार्यालाय में, ठीक है, तब आपका जो farm है वो acceptable है, और इसके लिए पूर्वा में भी notification जारी किया गया था, 29-2022 में तो यहां पर बताया गया है, कि उक्त भरती प्रक प्रस्तूत करने की अवश्यक्तर नहीं हो, लेकिन जो लोग farm apply नहीं कर पाया है, वो 25-2023 तक farm भर सकते हैं, और यह offline mode है दोस्तों, इसके लिए जो है, कौसल परिक्षा का भी आवजन होगा, ठीक है, सिधी भरती है, लेकिन यहां पर आपका कौसल परिक्षा का भी आवज अच्छित, हाँ कुछ आरक्षण जो रखा गया है, वो सिर्फ 36-जड के मूल इस्थानी निवासियों के लिए है, जो आगे हम लोग देखने वाले हैं, ठीक है, यहां पर पोस्टों की संक्या बात करें दोस्तों, तो सहाय ग्रेड 3 के समक्च जो पोस्ट है, उसमें total 11 पो पोस्ट हैं, यहां पर साफ सब सब्दों में बोला गया है कि कार्यालेइन विध्यापन क्रमांग 11.1.2022 कोंबिकापूर दिनांग 22.9.2022 में लेखित सेज भरती नियम निर्देश यथावत रहेंगे, यानि कि यहां पर सिर्फ सुदी पत्र जारी किया गया है, आपको जो फार्म का प्रारूप है, 22.9.2022 को जो पूरानी भरती निकाली गई थी, वहां से फार्म का प्रारूप मिलेगा, कहां मिलेगा, कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, इसके बारे में आगे देखते हैं, और इसकी जनकारी के लिए आप जो है विजिट कर सकते हैं, district.ecourts.government in सर्ग दूजा का, ये सुद्धी पत्र जारी किया गया है, जहां पर सिर्फ अभी पोस्टों की संख्यवाद आया गया, जो अभी हम लोग देखे हैं, लेकिन वहां पर साब बोला गया है, जो भरती प्रक्रिया है, वो पुरानी भरती नोटिफिकेशन जारी किया गया था, उसके पिता से रिलेटेड हो गया, क्या-क्यार हर्ता है, होनी चाहिए, क्या आयू होना चाहिए, वो सारी वहां पर दी आ गया है, ठीक है, तो यहां से आप दोनों डॉनलोड कर सकते हैं, एक तो सुद्धी पत्र है, जो एक नंबर में है, चटवे नंबर में है, एड़टाजमे इसको जो notification जारी किया गया था सुद्धी पत्र जारी होने से पहले उसका है तो यहाँ पे पोस्टों की संख्या तो वही है और यहाँ पे बोला गया है कि यह जो पदों की संख्या में कमिय वृद्धी की जा सकीगी अब सेक्षणिक क्योगेता क्या होगी सेलरी क्या होगी उसकी बात करें दोस्तों तो सहाग ग्रेड 3 में साथ चले का प्रोसेस राइटर वह अन्यपत के लिए वेतर मैट्रीस के लेवल 4 यानि 19,500 से 26,000 नहींगी स्टर्टिंग सेलरी 19,500 है सेक्षणिक क्योगेता में किसी भी मन्नेता प्रप्त विश्वेदाला से अनारक्षित वर गेतू निम्तम 45 या आरिक्षत वर गेतू निम्तम 40 प्रतिसा अतंकों के साथ सनातक परिक्षा उतिनन करने का प्रमाड़ पत्र होना चाहिए यानि कि सनातक वाले डाल सकते हैं अब विर्तिकों कम्पूटर में हिंदी टैपिंग की गती 5000 की डिप्रेशन पती घंटा होनी चाहिए गती के सम्बन में कौसर परिक्षा का आउजन भी किया जाएगा तिसरा में किसी विश्वेदाला राजस सरकार या केंदर सरकार द्वारा मानेता प्राप्त किसी संस्ता से डिप्लोमें इन कम्पूटर एप्लिकेसन प्रमाट पत्र के साथ MS वर्तत इंटरनेट का नियुंतम ज्यान होना चाहिए यहाँ पर यदि आप कम्पूटर कोर्स किये हैं computer course में कोई से भी computer course किये हैं और साथ में आपका सनातक complete हो चुका है तब आप सहाई grade 3 में apply कर सकते हैं ठीक है? बित्य पद के लिए बात करें तो किसी भी मानेता प्राप्ता बोड़ अथ्वा संसा से पांचविक अक्षा उतीर्न होनी चाहिए आवेदक का रोजकार का रहले में जिवित पंजयन होना अनिवार्य है सेवा कारे करने हैं तो तत पर तत अविदित पत से संबंदित कारे के अनुभव को प्रमाण पत्र सलग न करें यदि आपके पास संभव है कहीं पर सेवा कर चुके हैं कहीं पर काम कर चुके हैं चाहे वो संवीदा भरती हो या कहीं पर भी काम कर चुके हैं तो उसका अनुभव प्रमाड पत्रेदी है तो अटेज कर शकते हैं वहां चालक पत के लिए देखते हैं तो वेतमान इसका जो है LMV का व्यद अनुग्यप्ति धारी लासेंस होनी चाहिए और आकस्मिस्क निदी से वेतन पाने वाले कर्मचारी जैसे स्वीपर और चोकी धार पत के लिए वेतमान जोहां के लेक्टर सजगुज़ा द्वारा निरधारी धार पर है स्वीपर और चोकी धार के लिए इसमें रोजगार पंजियन भी आपका जीवित पंजियन होना चाहिए और सहाग रेट नी समवीदा पत के लिए वेतमान जोहां 9000 है यह समवीदा पत है बाकी जोहां पर्मनेट जाब है और समवीदा पत भी यहां पे है एक आत पोस्ट उसक इक वेता 9000 रुपे है इसमें भी सेम चीज है जो सेक्षणिक योगेता है सहाग रेट 3 में उपर देख चुके है वही है ठीक है आयू सीमा यहां पात्रता के बात करें दोस्तों तो यहां पे कोई भी उमिदवार जी ने विवाह के लिए दायत नियुनता मायू से पूर व अप्लाई नहीं कर पाएंगे आयवदा की जो आयू है दोस्तों वह मीनमाम 18 वर्स होना चाहिए एक नौ दो हजार बाइस को 18 वर्स मीनमाम आपकी कम्प्लीट होनी चाहिए और अधिकतम जह 35 वर्स से अधिक ना हो लेकिन यदि आप 36 गर राजय की निवास है तो उसको जाती निवास प्रमाण पत्र फरजी पाए जाने की दसा में चेनित उमिद्वार को सूचना दिये बीना उसकी सेवा समाप्त किया जाकर दंडिक करवा ही संस्तित की जावेगी तो यह तो काम की नहीं है साथवे नंबर में है यदि विग्यपित रिक्ट पदों की लिए जाएगा लिखित परिक्षा अलग से और लिया जाएगा ज्यादा फर्म एप्लाई होने की स्थिति में आवेदान पत्र प्रस्तूत करने की प्रक्रिया है वो कैसे करना है यहां पी इस डेट को मत दीखे हैं दोस्तों क्योंकि यह पुराने जो एडवर्टाइजमें कर पाएंगे तो इस डेट पर ध्यान मत दीजिएगा सुधी पत्र में जो फिर से जारी किया गया है उसको याद रखिएगा आवेदान का प्रारूप जो भरना है वो हम लोग देखेंगे ठीक है इसके साथ में आवेदान के साथ जैन्मिती ठीके संबन में प्रमाण पत्र सेक्शनिक प्रमाण पत्र जीजीस के लिए आप अप्लाई करें हैं उसको जो है अटेच करना जाती प्रमाण पत्र इस्थाई निवास प्रbli पत्र रोजगार करने हैं का जिवित पंजियन प्रमाड़ पत्र सास की अरदसास की संस्थानों में करे रह 46 के आपके पास उसकी n Spo करके जो है जो आवेदर हम लोग देखने वाले हैं उसको भर कर पीछे में अटेज करके जम्म करना पड़ेगा ठीक है फांप कर पाड़ू को आगे हम लोग देखेंगे यहां पर कोरियार और इमेल करेख्स के द्वारा जो है स्विकार महीं किया जाएगा सीहफ ओर सीह पर पोस्ट के द्वारए ही आप वह भी सक्ते हैं यहां पर साइड भी दिया गहां इसी साइड में दोस्तों आपको पता चलेगा tra-pattra सुचिफी जा जारी किया जाएगा आपको इसी साइड में जो है देखने को मिलेगा और यहाँ पे विशेस है कई बार कमेंट आता है भी हाली में मोंगेली के लिए जो मैं वीडियो डाला था वहाँ पे था वहाँ पे हाला कि ये portion नहीं था, यहाँ पे है, कोई अब दिरती एक सेधीक पदों के लिए आवेदन करना चाहता हो, तो प्रतेक पद के लिए पिथक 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 आवेदन पत्र, पिथक पिथक लिए फापा में पस्तूत करना होगा, यानि कि आप दो विभीन पदों मे विचार नहीं किया जाएगा, तो भली भाती जो है, अच्छे से उसको फिल कीजिएगा, जो प्रारूफ हम लोग देखने वाले हैं, और यदि आपको इस साइड में देखने में दिक्कत जाती है, ये नहीं मिल पाएगा, आपको PDF तो मेरे टेलीग्रम चैनल के लिंक नीच दिये हुआ है, वहाँ पर जाके जो है, जो है जोईन हो जाईएगा, और वहाँ से डालोट कर सकते हैं, आविदक आविदन पत्र पर अभी प्रमाणित पासपोर्ट साइज के नमिन करना रंगीन फोटो चस्पा करें, रंगीन फोटो जो पासपोर्ट साइज है, वो देंगे, ठीक है, निक्तिव है तुई चैन विधियम प्रक्रिया क्या होगी, तो सहाई ग्रीट 3 के लिए एक उसल परिच्छा होगी 250 अंको की होगी, वहाँ पर जो है, जो मुगली में निकला है, डिश्टी कोर्ट में वहाँ दूसरे कंडिशन है, यहाँ पर दूसरा है, यहाँ पर एक उसल परिच्छा 250 अंको की होगी, उमिद्वारों को 250 सब्दों के गध्यांज को 10 मिनिट की संवर्दी में सुद्धता से केम्पूटर पर उबन्तू उपन सोर्स ओपरेटिंग सिस्टेम के लिए लिब्रे ओफिस में टाइप करना होगा, प्रत्यक किया जाएगा, यह चैन के बाद होगा, ठीक है, अभी नहीं, सहा करेटिन के पदे तो अविदक की संख्या विग्यप्ति पदे के 15 गुना सिद्धिक होने पर चैन समिति के 99 साल कौसर परिक्छा के अत्रिक्ट लिखित परिक्छा भी लिया जा सकेगा, ठीक है, जिसमें ज और कम्प्यूटर के कोश्चन से यहां पर पूछे जाते हैं, अगला देखते हैं, वहां चालक पत के लिए कौसर परिक्छा होगा, वहां चालक के पदी तु 50 गौसर परिक्छा लिया जाएगा, जो भेड़ती कौसर परिक्छा में अनुपस्तित रहेंगा, उसे चैन के ल सक्षातकार यहां पर 10 अंक है, सक्षातकार भी यहां पर 10 अंक रखा गया है, टूटल यहां पर 50 अंक होगा, और चैन सुची तेथा परतिक्छा सुची, चैन हिदु अभ्यरती के पात्रता परतग के समध्न में अंतिम णिने लेने का दिकार जिलयम सत्रय म्यदिस पूरक पदो पर मेरिट सूची के साथ प्रतिक्षा सूची भी जारी की जाएगी जो अधित्तम एक वर्ट के लिए व्यद्य होगी यहाँ पर मेरिट सूची तो जारी किया ही जाएगा साथ में एक प्रतिक्षा सूची भी जारी की जाएगी ठीक है यदि क्या होता है कि आउनलोड कर लीजिएगा या तो भी टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा वहां से डाउनलोड कर सकते हैं यह साइड में डारेग्ट चले जाईएगा नेक्ती है ती चैन्त यह तो वही है ठीक है देख चुके हैं अब एदकों को प्रवेश पत्र अप्लोड किया जाने की सू में भी आपको ऑनलाइन ही साइड में देखने को मिल जाए यदि मिल जाएगी तो मेरे को यदि पता चलेगी तो जरूर यहां पर वीडियो बनाके आपके लिए डाल दूँगा यहीं से आपको जो है एडिमेट कार्ट के लिए भी पता चल जाएगी डिष्टिक कोड पुजा के वेबसाइट पर ठीक है पातर अवेदक अपना प्वेश्पत्र डाउनलोड कर आईडी प्रूफ जैसे ड्राइविंग लासेंस, पेन कार्ड, अधार कार्ड, मध्दान पर इचाय, स्मार्ट कार्ड एवं अपना अरहरता से समन्दी सभी मूल देस्तवेज, सही निर्धारित दिनांक एवं समय पर कौसल परिक्षा सक्षातकार है तो उपस्थित होंगे, किसी भी आविदक को अन किसी भी रूप से कौसल परिक्षा सक्षातकार है तो सूचना परवेश्पत्र प्रिथक्स से नहीं भेजा जाएगा, यहां पर नहीं भेजा जाएगा, अंकित निर्धारती स्थाने में समय पर उपस्थित रहना होगा, उन्हें किसी प्रकार के यत्रवाइवादी देन नहीं होगा, अब बात करते हैं, फार्म कैसे भरना है आपको, यहाँ पर जो भ्याविदित पद है, उसकी रिक्त पद पर नुपती है तू जिसके लिए आप ब्रीत के लिए डाल रहे हैं या वहाँ चालक के लिए डाल रहे हैं, स्वीपर के लिए डाल रहे हैं, वह भरना है, ठीक है, जिलायम 17 नादी, सरगुजांबी कापूर 36 गर्ड और इसी के एड्रेस में, यही एड्रेस है, पीन कोड एक बार अच्छे से पता कर लिजेगा, यहाँ किया है, पीन कोड, पीन कोड के साथ में आपको स्पीट पोस्ट करना है, तो बहुत जल्दी पहुंचती है, यादी पीन कोड नहीं डालते हैं, थोड़ा लेड से पहुंचेगा, जो इन्वलप आप, यह तो फौर्म है, इसको अंदर में डालेंगे, जिस बाहरे में होना चाहिए, स्वाहस्ताक्षरीत, आध्न जो हैश्फोते में होना चाहिए, ऐसे signature करना है आपको, ठीक है, आवेदित पत का नाम यहाँ पे लिखने है, आप क्या चीज़ के लिएपलाई करने हैं, वो उस आवेदित पत का नाम लिखना है, अपना पूरा नाम ल तो दोनों में सेम पता डाल सकते हैं, जन्मति थी आपने डालना है, अंकों में, सब्दों में, और बांकी डीटेल्स है, नुवा में क्या, अविदक छेतिदर का मुल निवासी है, तो हां लिखना है, ये सारी चीज़े है, अपनी जाती वगर डालना है, कौन से जाती से आप पर डालना है, अपनी योग्यता संबंदी जानकारी देना है, जैसे आप छोटे पोस्ट के लिए डाल रहे हैं, तो जो आट फी पांच फी मांगा गया है, तो उसके बारे हम पूरे डेटेल्स भरना है, उतिर्ण होने किती थी, बोर्ड का नाम, विशाय और प्रतिशत, य किसी भी नियले में प्रक्राणड दर्ज किया गया है, तो यह डालना है, यदि हाँ तो हाँ, नहीं तो नहीं, सलग प्रमाड पत्रों की सूची बहुत इंपोर्टेंट है, क्या क्या आपको डालना है, तो यहाँ पे आपको फिल करना पड़ेगा, आपका रोजगार पंज अविदक के हस्ताक्षर, बीना आविदक के हस्ताक्षर के वहाँ पे जो है, बोल दिया गया है कि एक्सेप्ट नहीं होगा, तो यहाँ पे ध्यान सी इसको भरियेगा, ठीक है, उसके बाद आविदक के दो बार हस्ताक्षर है, और नीचे में नामें पूरा पता है, दिनां इसको भरियेगा दोस्तों अच्छे से समझ लीजियेगा और इसी प्रकार की जाव अम्डेट पाने के लिए मेरे चैनल को जुरूर सब्सक्राइब कर लिजियेगा क्योंकि मैं अधुरी जानकरी नहीं देता हूं ठीक है तो विश्वास पात्रा समझ के जो है चैनल को सब्सक कर सकते हैं वीडियो प्यान तक बने रहने के लिए आप सभी कर धेंड़ेगा